मैंने एक वीडियो अप्लोड करी थी छोटी सी तीन मिनिट की जिसमें मैंने जो भी विवर्स हैं जो मुझे देखते हैं उनको मैंने बोला था कि अगर आप चाहते हैं कोई पर्टिकुलर टॉपिक टाच हो मेरे आने वाले सेशन में तो आवहां पर कमेंट कर सकते हैं और जिन कमेंट के ऊपर मैक्सिमम नंबर आफ लाइक्स आएंगे वही मेरे आने वाले जो सेशन हैं उनके टॉपिक्स होंगे और कुछ ऐसा आया है जो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था लेकिन अब जो क्या कहूंगे लॉंडे तो लॉंडे ही रहेंगे ना यह मेरे पास में लिस्ट है जो टॉप पे जो टॉपिक आया है तो गैस क्या होगा वो टॉपिक लड़के हो तो मतलब फड़ा तो दिर्मान गोना चाहिए चाहिए मास्टरबीशन वहत लॉपिक है उसी से रिलेटिट और बहुत सारे टॉपिक्स है पउन हो गया मैस्टरबीशन हो गया सेक्स हो गया यह सारे टॉपिक से इस घुक्ग वाप समझ गे ऊपे लड़केयों नहीं नहीं बुलाया है। बहुत ही awkward situation create हो जाती। उनके लिए भी और हमारे लिए भी। अब यहां पर हम यह देख सकते हैं कि हम यार दोस्त बैठें अपना आपस में बात कर सकते हैं। खुल के बात कर सकते हैं। वैसे तो camera लगे हुए ज्यादा खुल के भी मत करना। हुआ सा समल के हां समल के दोस्त। अगर आप मेंसे कोई भी जादा conscious हो रहा है क्योंकि वीडियो में आप लोगी शकले देखने वाली हैं। अगर आपको थोड़ा सा भी डर लग रहा है या आप conscious हो तो आप पीछे जाकर के बैठ सकते हो जिससे आपकी जू शकल हो थोड़ी सी छुप जाए। या फिर जैसे डेट पर लड़किया जाती है और रुमाल बांध करके वैसे अपना रुमाल बांध लो मुग के उपर सिर्फ आँखिया दिख रहे होंगी और रुमाल के अंदर से आप बोल रहे होगे। या क्या कहूं मेरी क्या दिक्कर आप तभी बोलना जब पूरी तरह से कॉपिडेंट हों नहीं तो अराम से बैठों बैठ के सुनते रों और क्या है उसमें आपका क्या जा रहा है जो जाएगा मेरा जाएगा शकल मेरी दिख रही है गालिया मुझे पढ़ेंगी तो मैं क्य अज़ा करना हूं एज फ्रेंड हम लोग आपस में कुछ डिसक्शन कर रहे हैं अपना आपस में बट यह फीमेल्स के लिए भी रेलेवेंट है कि यह प्रॉब्लम सिर्फ मेल्स की नहीं है फीमेल्स की भी है अगर इसको प्रॉब्लम कहें तो वह जैसे से सेशन आगे मज़ना है कि प्रॉब्लम है भी है नहीं है जो क्वेशन जिसके ओपर पांच हजार नौसो लाइक साइए हैं हो है सर टॉक बाउट मास्टरबेशन प्रॉब्लम बिकॉस वी डोंट गेट सॉलूशन एनिवेर तो इस क्वेशन में बहुत बड़ी गड़बड हो रखी है इ यह क्वेशन खतम हो जाता है और अगर आपको समझना है कि कैसे नॉर्मल है नैचरल है तो इसमें मेरी जरुवत नहीं है आप गूगल पे जागर सर्च करो वो लोग जो एक्सपर्स हैं इस पर्टिकुलर फील्ड में वह आपको बताएंगे कि साइंटिफिकली कैसे नॉर् पानी पीना बहुत अच्छा है आपकी बोडी के लिए आठ से दस गलास अगर पानी पिऊगे एक दिन में तो बहुत अच्छा है 20-30 गलास पिऊगे तो क्या होगा प्रॉब्लम ही प्रोब्लम है खाना आप खाओगे जितनी भूक है अगर उतना खाओगे तो कोई रिकत ही अब अगर टेस्ट के ले खाऊगे तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है मतला आपको भूख नहीं है बस खाये चले जा रहे हो टेस्ट के लिए हर एक गंटे में कुछ नो कुछ चर रहे हो इसको आप उससे भी लिंक कर सकते हो मैं डिरेक्टली ना बात करके थोड़ा गुमा कर तो सबसे पहली चीज तो यह क्लियर होनी बहुत जरूरी है हम सब को जो भी लोग मुझे देख रहे अभी वीडियो में उनको कि यह कोई प्रॉब्लम नहीं है जिसका कि हमको सॉलूशन निकालना है नॉर्मल है नाचुरल है पार्ट आफ लाइफ है करना क्या है नमबर वन इसको जरूरत से जादा इंपोर्टेंस नहीं देनी है नमबर टू इसको सप्रेस नहीं करना है हर चीज को अगर आप लाइफ में अपनी जगे पर रखो तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है उससे जादा इंपोर्टेंस दोगे तो प्रॉब्लम है उसको जादा ही सप्रेस कर नहीं लग रही है यह प्रॉब्लम है अगर आपके अंदर इस तरह की अर्ज नहीं उठ रही है आपके एज हो चुकी है बच्चे हो तो बाद अग है एक पर्टिकुलर एज हो गई है जो आप सब प्रॉब्लम ना कि अगर जितनी भूक लग रही है, उतना आप खा रहे हो, कोई प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम नहीं है, खा रहे हो टेस्ट के लिए, मज़े के लिए, तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है, mobile को जितना जरुवत है उतना ही use करो तो कोई problem नहीं है 8-10-10 गंटे तक mobile पे लगे रहो तो problem ही problem है एक particular age के बाद में if you are an adult तो अगर थोड़ा बहुत कभी pawn देख लिया तो कोई problem नहीं है पूरा दिन pawn ही देखते रहो तो problem ही problem है समझ गए ना हाँ अगर देख रहे हो out of curiosity कि या चलो देखता हूं क्या हो रहा है just to learn just to understand कि ठीक है ये भी एक life का aspect है चलो देखता हूं कोई problem नहीं है जहां पर भी आप सीख रहे होते हो तो वहां पर आप सीख करके grow कर जाते हो जहां पर सीख नहीं रहे होते हो होगा जो आप लोग के माइंड में आएगा या बहुत सारे लोग के माइंड में आता होगा तो अगर ये नॉर्मल है तो कितना नॉर्मल है और कितना एबनॉर्मल है कि आप मुझसे यह नहीं पूछ सकते आकर कि कि कितना खाना सही है किसी के लिए 2 रोटी सही है, किसी के लिए 4 रोटी सही है, किसी के लिए 6 रोटी सही है depending upon your body type तो वो आपको खुद कॉल लेनी है कि आपके लिए कितना सही है for somebody it could be once in a week is okay for somebody once in a day is okay but you need to take this call लेकिन मैं जबर्दस्ती पॉन देख करके excited हो करके जबर्दस्ती कुछ करने की कोशिश कर रहा हूं जबर्दस्ती क्यों करता है तो इस तरह से दिमाग लगाना होता है समझना होता है, अपनी लाइफ को design करना होता है कुछ टाइम ऐसा होगा आपकी लाइफ में जहां पर आप चाहो भी तो आपके बसमें टाइम नहीं है यह सब करने का जैसे आप कहीं job कर रहे हो या फिर आप पढ़ रहे हो किसी institute में हो तो वहां पर तो आप शुरू नहीं हो जाओगे पर प्रोफेसर पढ़ा रहा है क्लास में तो आपको यह समझना है कि मेरा time कहां पर खराब हो रहा है मेरी life कैसे खराब हो रही है Porn की वज़े से और masturbation की वज़े समझ आ रहा है या complicated हो रहा है मतलब कि आप खाने के बारे में ना सोचते रहो क्यों ना क्यों के खाने के बारे में हिं सोच ते रहे तो जो करने वाले और काम है किसे करोगे सबसे आधा माइंड में काने के बारे में कव आता है चवराथ रहता है video अब पर एज़े के शॉते हैं वहां पर भी एक एड़िडे की वेटिंग होती है इससे क्या हैं तो हमारी बढास बहुत बूरे तरीके से हमाँ पर निकलती है इतना अपने आपको इससे क्या हो च्या मिलेगा अपको सप्रेस करके बस कहीं पर पढ़ लिया है किसी से सुन लियां कि करना बुरा होता है सइंटिफिकली नहीं संझा जैसे अगर आप हफते में दो-चार बार ऐसा कुछ कर रहे है, तो दिन में आप चार बार कर रहे हो तो, then it is an addiction तो क्या बोलना है अपने आपको वहाँ पे बहुत strong words बोलने होगे कि मुझे मैं ही control कर सकता हूँ और कोई नहीं करेगा कौन करेगा आपको control आपके मां करेगी नहीं बेटा मत कर उसको तो पता भी रही है तो कॉन control करेगा आपको खुदी को करना पढेगा तो करते क्यों नहीं हो कभी सोचते क्यों नहीं हो जो chy ौने अब धाद क्या टाइम है अभी अपका जो टाइम है अभी जो आपकी एज है वह है अपना करियर बनाने की ता कि आप क newborn ynा रहो पूरी लाइफ cases तो चो अभी आपने यही सब करने में निकाल दी अपनी लाइव, अपने आपको बोलना है, शीशे में गड़े होकर, कि अपनी शगल देखो, बोलो जिंदगी पर मुझे क्या, यह आथ लाते रहना है, यह कुछ काम भी करता है, इसे बोलना होता है अपने आपको, strong words बोलने ह तब ही आप अपने आपको कंट्रोल कर सकते हो, नहीं तो कैसे करोगे, यह प्लेजर आपको अपनी तरफ खीच लेंगे, आपको बोलना है, प्लेजर इस नाट दी एंड गोल अफ लाइफ, इस जस अ पाट अफ लाइफ, इस नाट बैड, आप कुछ खाते हो, उसमें आपको अच्छा लगता है खा करके, भूक लगी है, उसके बाद में खाया तो अच्छा लगता है, यह अच्छा लगना जरूरी है, अगर अच्छा नहीं लगेगा खाने में, तो आप खाना ही बंद कर दोगे, प्यास लगती है, पानी पीते हो, अच्छा लगता है, तो प्लेजर अच्छा है, बुरा नहीं है पर प्लेजर is not the end goal आपको प्यास नहीं है, बस पानी पीए चले जा रहे हो पीए चले जा रहे हो कुछ भी imagine करके, उससे क्या होगा पॉन क्या है? एक fantasy world ही तो है जहाँ पर हम खो जाते हैं जा करके रियालिटी में कहीं कुछ नहीं हो रहा है रियालिटी में सिर्फ आपका एक mobile है या एक computer है आप सिर्फ imagination की एक दुनिया में खोए पड़े हो वाइल watching porn, ध्यान दो वाँपर हो क्या रहा है, तो आप देखो कि जैसी आपका ध्यान स्क्रीन में जाएगा तो अंदर बॉडी में बहुत तरह की sensations होने लग जाएगी मतलब आप होश से बेहोश हो रहे हो आपका control अपने उपर से जा रहा है तो अगर इस चीज को आप देख पाओ यह ज़्यादा हो रहा है आप लोग के लिए या समझ आ रहा है यह बड़ा असान है करना कोई मुश्किल नहीं है आज जागर के करना जैसे देखते रहते हो आपका control आपके उपर से खोने लग जाएगा आप उसमें खो जाओगे मतलब आपका control अपने माइंड पर से गया आप control आपका किसके हाथ में है जो स्क्रीम पर दिख रहा है उसके हाथ में और कई तरह की बॉड़ी में सेंसेशन फिर एक सेकेंड में अपना ध्यान मोबाइल की तरफ ले जाओ देखो उस मोबाइल के बटन देखो जैसी वो देखो कि बॉड़ी में सेंसेशन वह नहीं बंद हो जाएंगे तो आपको फर्क पता होना चाहिए सपना क्या है रियालिटी क्या है ताकि रियालिटी में जब आप किसी रिलेशन्शिप में एंटर करोगे किसी परसंड के साथ में तो उसको टच करो तो आपके माइंड में वह पहन नहीं गुमनी चाहिए जो आप देखते आये हो वोगी वो फांटेसी उस रियालिटी से बिलकुल अलग है आचाम पता नहीं कि मतलब इसे सब के साथ अब यह सब कर देखा है उसके बाद रिग्रेट की फीलिंग आद लगती है यह मैं आपको यह कह सकता हूँ कि लाइफ में कभी भी रिग्रेट नहीं होनी चाहिए इस बात को मेरी गांठ बांदो अच्छे तरीके से आप चाहे कुछ गलत से गलत भी कर जाओ अगर उस गलती से आप सीख रहे हो तो आपर रिग्रेट की कोई गुझाईश नहीं है मैं यह मैं समझो कि मैं गलती ही ना करूँ कि मैं एक बार को सोच लूँ कि हाँ अब मैंने अपना एक यह फिक्स कर दिया हफते में तीन दिन तो तीन दिन बट आपको हुआ कि एक दिन में तीन बार हो गया हो जाता है जी भावनाओं में बह जाते है तो उससे सीख लो उसस कर दो उस काम को, positively हुई, करो ना, तीन पर को उन्रों कर रहा है, खातम बात, as simple as that, मतलब, don't create unnecessary rules in your life, and don't get stuck in those rules, मतलब, आप खुदी अपने एक बिलीब बना रहे हो, और खुदी उसमें जागर ये फस रहे हो, फिर खुदी दुखी हो रहे हो, कोई इंपक्त नहीं होता है, बस एक फीलिंग में दिमाग में stucked है कि ऐसा किया है और ये गलत हुआ है कुछ, हाँ, तो ये गलत सही को उटा दो, कुछ भी गलत सही नहीं है, अगर आम सीख रहे हैं, तो सब कुछ सही है, गलत सही क्या होता है, लाइफ का experience है, आपको एक बॉड़ी मिली है, जिसके अंदर कुछ अर्जिस उठी, उसके इसाब से आपने act किया, कोई crime तो नहीं किया ना, ये नाट committed a crime, वो किया, देन रिगरेट होनी चाहिए, पट इव नाट committed a crime, आपने गलत किया किस बेस पे मुझे लग रहा है गलत है, वो सकता हो, सही भी हो, उस टाइम पर अगर आप वो नहीं करते हैं, तो हो सकता है, पागल खाने पर होते हैं, या आप से कुछ और हो जाता, ठीक है जी, ख्लियर है ना, जैसे कि मैं यह जाना चाह रहा हूं कि हमाही लाइफ हो बहुत आप छीजे इंपोर्टेंस तो होती है, और कभी-कभी मतलब इंपोर्टेंस चीज रहे हैं, जिए उसको सेक्षोल अट्रेक्शन आ जाता है, पीच में, तो इसको मैं यह मतलब यह जानना चाह रहा हूं है, रहू कर रहा है? बजी कॉस्ट्यूच्टिशन प्राइफ है फुए क्या हूं बहुत है? है बोड़ी ऐसी ही है इस तरह के डिजायर्स होना नाचरल है तो अब इस डिजायर्स को आप कैसे पूरा करोगे एक तो यह है कि आप किसी और पर डिपेंड नहीं हो रहे हो that is masturbation that is much better than going to a prostitute and getting into all kinds of complications या फिर किसी person को आप जूट बोल करके उसको बोल करके कि हाँ मैं बड़ा सीरे सुंतर को ले करके whatever it is और उसको जूटे-जूटे सापने दिखा करके उसको यूज कर रहे हो कुछ अपने seconds के pleasure के लिए उसकी भी आपने life बर्बाद करी और खुद की भी बर्बाद करी यह बेटर है या masturbation better masturbation is any day better than all these things वो एक कहावत है न अपना विष्यू अपना चलिए विष्यू अल वेर्या बेस्त था लूटे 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 व्यूटे सुन्टे सुन्टे साथ झाल झाल